प्रिय मित्रों, मैं आप लोग के समक्ष मंगल पर जल होने के संकेत की पूर्ण समीक्षा प्रस्तुत कर रहा हूँ। उससे पहले आपसे अनुरोध है, मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ में बेल आइकन दबा दीजिए। अमेरिका के स्मिथसोनियन इंस्टीट्यूट में नौवीं से जिन चट्टानों पर धूल जम रही है, अब उन्हीं से मंगल ग्रह पर पानी की मौजूदगी से जुड़ी जानकारी मिल सकती है। जर्मनी के मिनरलिस्ट ऑगस्ट वेटपाथ ने साल 1843 में एक हाइड्रोहेमेटाइट की खोज की थी, जिसका पुनः पेंसिल्वेनिया की पेन स्टेट यूनिवर्सिटी के वैज्ञानिक अध्ययन करेंगे। इनका मानना है कि पृथ्वी पर मिली इस चट्टान और मंगल ग्रह की ब्लूबेरी चट्टान में काफ़ी समानताएँ हैं, जिसमें हाइड्रोक्सल पाया जाता है, जो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का समूह है। जिन चट्टानों में पानी की मौजूदगी का सबूत मिलता है, वहीं मंगल ग्रह पर ब्लूबेरी की खोज अमेरिका अंतरिक्ष एजेंसी नासा के क्यूरोसिटी रोवर ने साल 2004 में की थी। पहचान हेमेटाइट के रूप में हुई थी। पेन स्टेट यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर पीटर जे हेनी ने एक बयान में कहा था, धरती पर ये संरचनाएँ हाइड्रोहेमेटाइट ही हैं, इसलिए अनुमान लगाना उचित है मंगल ग्रह पर चमकीले लाल कंकड़ हाइड्रोहेमेटाइट ही हैं। हेनी के एक स्टूडेंट साई एथेना चेन को कई पुराने पत्थर के नमूने मिले, जिसमें पानी की मौजूदगी का पता चला। इसके बाद चेन ने नौवीं सदी के पत्थरों पर कई टेस्ट किए, नवीन तकनीकी का इस्तेमाल किया गया। पता चला खनिज में लौह की कमी है, हाइड्रोक्सिल मौजूद है, जो लौह के कुछ एटम के बारे में बताता है। मंगल ग्रह एक अधिकांश सतह की उत्पत्ति तब हुई जब सतह गीली थी, पानी से लौह के ऑक्साइड निकल रहे थे। मंगल ग्रह हाइड्रोहेमेटाइट को अभी काल्पनिक ही माना जाता है। अब मंगल ग्रह पर हाइड्रोहेमेटाइट की उपस्थिति वो सबूत प्रदान करती है, जिससे ये साबित हो गया है कि मंगल ग्रह पर पानी है। पानी की मौजूदगी जीवन की संभावनाओं का संकेत दे रही है।